कि यह लास्ट वाली लाइन सुने आप लोगोंने फिसको फिर से सुनी एक बार क्या बोलता है यह क्या ओकाद है तुमारी और उदर से जो ड्राइवर को रिपरजेंट करने वाले लोग है उन्होंने बोला सर्फ प्रोब्लम तो यह है कि आप लोग हमारी ओकाद ही नहीं समझ रहे हो तो यह एक इतनी बड़ी प्रोब्लम है जिसके बारे में यहां पर बात की जा रही है और यहां पर DM साब का जो यह एक तरीके से ब्यान था इसने क्या क्या इसने सब कुछ चेंज करके रख दया ग्राउंड लेवल पर यानि कि एक तरीके से किसको यह बात बुली जा रही है आप लोग यह बात सोचे एक मिनट के लिए हमारे देश के अंदर में एक ऐसी जो कि पूरे देश के अंदर में जो आज की डेट में खाना पेइना दाने का जो सामान है एक जगे से दुश्री जगे पर पहुंचाती है और वह कम्यूंटी जो कि बहुत बड़े सेक्सन को रिपर्जेंट करती है हमारी सोसाइटी के अंदर में जो अपने घरबार को ने इनके द्वारा बोला गया तो इससे दिखाता है कि हमारे देश में जो ब्यूरो क्रेसी है वो लोवर तब के को सोसाइटी को किस तरीके से ट्रीट करती है तो यह चीज आप लोग यहाँ पर देख सकते हो और उसका रियल इंपैक्ट आप लोग को यहाँ पर जब पब्लि इस सेद्टी में जो इमपोर्टेंट बात है अगर बात करो तो पब्लिक के लिए ही हँआ पर बैठे होते हैं जिनको आप लोग पबलिक सर्वेंट बोलते हो कि यहाँ सोसयटे के लिए करेंगस Mississippi को चेंज कर देगे वह सारी बातें बॉलते हैं अगर यह प्रोतेस्ट कर र अपने अधिकार का इस्तमाल कर रहे हैं कोई चीज सरकार ने की वो चीज उनको गलत लगी उसका उन्होंने विरोध किया विरोध करने के बाद में बेसिकली अब सरकार को सुच रहे हैं कि हो सही था या गलत था उसके ओपर एडिजिजन लीजे यह बोलना बैठके पुब्लि केस था वह उस्बेंड और वाइव मतलब वह अपना कुत्ता टहलाने आया करते थे उस पर्टिवलर स्टेडियम के अंदर में और उनके कुत्ता टहलाने की वेसे जो बहां पर खेला करते थे बच्चे यह फिर जूबी प्लेयर आया करते थे वह उस एरिया को छोड़कर होते ही नहीं होगी, उनके बारे में कभी बात होती ही नहीं होगी, और जिसके उपर वो एक तरीके से अत्याचार होता होगा, तो नीचे ही कहीने कहीं दब कर रह जाता होगा, तो ये कहीने कहीं इसी के लिए कही सारे प्रोग्राम चला जाते हैं society के साथ मैं connect करने की कोसिस के जाती है कि जो post आप लोग को मिली है इस post पर बैठ कर जो आप लोग life enjoy करते हो वो अलग बात है कि आप लोगों ने बहुत महनत करके आप लोग उस post पर पहुंचो पर लेकिन उस महनत के पीछे कुछ reason भी था जो आप लोगों ने करते हैं जो हमारा जो भी सामान लाना ले जाना देश के अंदर में inflation बढ़ जाता है जब यहां पर एक तरीके से डिजल पैट्रोल के प्राइस बढ़ते हैं क्योंकि सामान इधर उदर से लाने में ला जाने में दिक्कात होने लगती है तो यह चीज़ा आप लोग समझ सकते हैं तो यहां पर यह इसके बारे में चलिए जो भी है इनको इसके सजा मिल गई पर हाँ यह आप लोग को दिखाने का यह परपज है कि आप लोग जब इस पोस्ट पर जाकर बैठोगे तो मुझे पता है कि आप लोग इन सब चीज़ो अभी लाल तो यहां पर जो मोहीनी है उनको फिलाल अभी जो है PCSJ के अंदर में हापर इनका सेलेक्शन हो है और बहुत ही शांदार तरीके से इनकी रैंक देखे 46 रैंक आई है इनकी आप लोग को यह मैं किसले दिखाता हूँ यह इसले दिखाता हूँ कि ताकि आप लोग डेडिकेटेड तरीके से चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकें आप लोग खुद देखें आप यह 2021 से जो न्यूस पेपर एडिटोरियल एनलेसे से हैं 2021 से यहां पर सुन रही है और जो सेलेक्शन की न्यूस जो यहां पर आती है वह आती है 2024 के अंदर में जाकर और इनकी रेगुलरली आप लोगो अपना आपको इंप्रूव करते रहे हैं यह सोचे बिना कि यार रिजल्ट नहीं आ रहा है बस यह सोचो कि आप लोग जो भी एक्जाम देरो उसमें गलती का कर रहे हो ठीक है जिदिन वो गलती होनी कम हो जाएगी जिदिन आप लोग चीजों पर कर दिए और हाँ जब भी कोई असमेसेज बेचते हो आपको सिसके अगरो एक पिक्चर भी सेंट कर दिया गरो इससे यह रहेगा कि जिससे पिक्चर वगर आएगी तो आप से कनेक्ट भी कर पाएंगे कभी आप कहीं पर जाका ड्यूटी करते हो ऐसलिए अगर कोई आप लो आर्टिकल आप लोग से डिसस किया है यह एक एथिकल केस स्टडी भी है आपर कि किस तरीके से सीविल सर्वेंट जो है वो आज की डेट में अपनी रेस्पोंसिबिल्टी नहीं भाते हैं और कितने वो सुसाइटी को लेकर जो यहाँ पर एक तरीके से एमपहती तो छोड़ है कुछ इसके बारे में आप लोग याद रखेगा बाकि बहुत ही प्यारी बात बोली गया है यहाँ पर यह तो मतलब परसनल ही मुझे अच्छी लगती है अगर आप लोग देखोगे जिंदगी में अगर अपने टार्गेट को आप लोग अचीव करना है तो बात की जारी को इस तरीके से अचीव करने के लिए आप लोग को इसके उपर अटेक करना चाहिए कि लगे कि इसको पाकर ही छोड़ रहे है वह वाली रियक्शन आप लोग के अंदर से आने चाहिए निकल कर तब आता है जिन्दगी जेने का मज़ा समझ रहें आप लोग मैं क्या गया र प्रंट पेज पर यह आप लोग को देखने को मिलेगा मैंने आप लोगों से डिसस के था कि एट इंडियन जो हमारे फोर्मर नेवी उफिसर थे उनको यहां पर कतर के अंदर में फासी के सिज़ा सुनाए गए थी वो तो अभी हां से हट गई है अभी साट दिन के अंदर मे इनको आप लोग को चीज़े देखने को मिल रही है तो उसमें यहां पर जो भी इनकी कानूनी परकिरिया है वो आप लोग को होते ही नज़ रहेगी और मिनिश्टी ऑफ एक्सिर फिर की दौरा भी हां पर यह कंफर्म किया गया है कि अभी आने वाले टाइम में कि कब तक ज जेल में डाल दिया गया कोई सज़ा सुना दी गई तो यहां पर इसके तैत में बेसिकली कानून होते हैं इंटरनेशनल लेवल पर जब यहां पर एक दूसरे देश में रिपरजेंटेटिव रहते हैं उनको यहां पर कहीने कहीं सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए लोक पाकिस्तान के अंदर में काउंसल एक्सिज देने से मना कर देते हैं क्योंकि वहां पर बिल्कुल आप लोग सारी बाते जाकर पूस सकते हो सारी बाते रख सकते हो तो बहुत सारी बाते सामने निकल कर आती हैं तो पाकिस्तान ने कई बार उल्टी सीधी हरकते हैं यहां पर आईए ये तो एक छोड़ा सा आर्टिकल था पर एकिन अच्छी बात है कि जल्दी ही हम लोग जो है ये चीजों को एक तरीके से हो सकता है कि हमारे देश के जो फॉर्मर नेवल उपसर है वो अपने देश में विजिट करते हुए नजराए और इनका परिवार जो फैमली वाल तो इंट्रेस्टिंग भी है और इंपोरेंट भी है अब यहां पर यह जो आर्टिकल है यह आर्टिकल कई दिनों से हिंदु न्यूसर के अंदर ही पब्लिस किया गया यह आर्टिकल इंडियन एस्प्रेस के अंदर भी पब्लिस किया गया और यह क्यों पब्लिस किया रहा ह क्योंकि आज है पांस तारीख और पांस तारीख को यह इसके उपर में एक editorial भी आप लोगों से डिसकस भी गयता और एक editorial भी इसके उपर में आये था Indian Science Congress इसकी particular meeting होती है हर साल और यह जो meeting होती है यह January के महिने में होती है वही first week में, यानिके लगभग एक से, मतलब लगभग मेक्सिन तो रहता है कि दो से पाँच या तीन से पाँच इस तरीके से आप लोग इसकी मिटिंग देखने को मिलती है अब की बार भी जो इसकी मिटिंग होने वाली थी एक तरीके से इसकी तो यहाँ पर यह था तीन से लेके पाँच जनुरी तक, पालेकिन अब की बार यह न्यूज में क्यों है, अब की बार यह न्यूज में इसलिए है, क्योंकि यहाँ पर देखो कि, कि first in hundred year इंडियन साइंस कोंग्रियों जो है उसको postpone किया जा रहा है reason कहा है, reason ही हाँ पर टसल बताय जा रहा है, रस्सकासी बताय जा रही है organizer के बीच में और government के बीच में, आखिर ऐसी क्या रस्सकासी होगी, अब तक कहा यह एक ऐसी meeting हुआ करती थी, जिसके बारे में प्राइमिस्टर जो है, वो इसको integrate करेंगे, यानि के हर साल यह जो Indian, जो यहाँ पर basically science congress है यह हर साल प्राइमिस्टर ओफ इंडिया के द्वारा integrate कीती जा रही है कब से? 1914 से, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है? तो मतलब 100 साल से एक continuous चली हुई आ रही थी पर लेकिन 2 साल आकर यह रूखी दोस्तो एक तो 2021 में और 2022 में क्यों? क्योंकि उस टाइम पर COVID-19 था तो यह possible नहीं हो पाया कि इसको candidate करा जाए पर लेकिन अगर फिलाल के टाइम पर बात करें जो यह रूख गई है, यह बिल्कुल ही इसके पीछे एक ऐसा reason है, जो कि आप लोग बोलोगे कि यार यह भी कोई reason है क्या सरकार और जो यहाँ पर organize कराने वाले लोग है, उनके बीच में रसा कसी की वेसे हैं, आप पर यह देखने को मिल रही है मुद्दक है, मैं आप लोगो यहाँ पर बताता हूँ अभी यहाँ पर, आप लोग इसको देखेगे पहले तो यह जो particular meeting है, इसके बारे में इसकी theme जो है, आप लोगो यह भी याद रखते है क्योंकि कई बार यहाँ से भी question आप लोगो से पुछ लेता है कि इसकी theme क्या है, तो अब की बार की जो theme है, वो यहाँ पर अगर यह हो पाती है तो, ठीक है, तो यहाँ पर कई बना कोई particular जो चीजे हैं जब news में रहती है, तो question आप लोग उसे direct बन जाते हैं, तो बात की जारी है, global respective on the science and technology for sustainable future, यहाँ कि एक तरीके से, अगर आप लोग पहली भी अगर theme देखोगी, हाँ पर, जो last year के थी, science and technology for sustainable development with women empowerment, ठीक है, तो यहाँ पर women empowerment के बारे बात की थी, कि science and technology को कैसे sustainably use कर सकते है, women empowerment के लिए, तो यहाँ पर global perspective क्या है science and technology को लेकर for future, जो basically sustainable development है, इनके sustain करना future को, तो technology का कैसे इस्तमाल कर सकते हैं, तो basically technology को हम लोग इस तरीके से लेके चलते हैं, कि society को किस तरीके से हम लोग empower कर सकते हैं, यह आप लोग बोच सकते हैं कि technology का इस्तमाल देखने को मिलते हैं, और पिछली बार यहाँ पर women science साइंस कोंग्रेज देखने को मिले थी, फार्मर साइंस कोंग्रेज देखने को मिले थी, इसी के साथ में children science कोंग्रेज देखने को मिले थी, साइंस के साथ में और भी काफी large scale पर यहाँ पर connectivity tribal community को लेकर pride in India, मतलब अलग-अलग section के society में क्या का हम लोग science का impact देखने को मिल सकता है, उसके उपर में यह बात करती है, और मोटे-मोटे सब्दों में बोलू सिधा-सिधा, तो आप लोग यह से बोल सकते हैं कि जब-जब यह meeting होती है, तो यह रहता है कि हम लोग science and technology को society के welfare के लिए कहां-कहां पर ठीक है, fundamental duty के अंदर में, जो part कितने में आते हैं, बताइए ज़रा, part 4 के अंदर में देखने को मिलती है, article कितने में रहती हैं, आपर यह, यह सारे question आप लोग उसे पूछे आ चुके हैं पहले भी, part 4 के अंदर में देखने को मिलती है, article 51 के अंदर में, तो fundamental duty में भी यह बात कियाते हैं, कि scientific temper generate करना है लोगों को reasonable एक तरीके से ऐसी चीज़े होनी चेह कि उनको सही और गलत में difference पता हो, scientific temper का क्या मतलब होता है, किसे ने आप लोगो को वहला फुसला कर उल्टी सिदे काम करा दिये, तो यहाँ पर एक तरीक से कोई मतलब थोड़े हैं, कि आप लोग सोची नहीं रहे हो, उपर वाली ने आप लोगो दिमाग दे रख था, उसका इस्तमाल करी नहीं रहे हो, सामने वाली ने जो बोला, उसके इसाब से आप लोगो अपने काम कर दिया, तो यह गलत तरीका है यहाँ पर, scientific temper generate करने का मतलब यह होता है, कि आप लोगो सोचो तो सही, मैंने बोला कि कोई में कुजो, भाकर कोई में कुज़ गए, क्योंकि वीर सर ने बोला था, यह इस तरीके से चलाओगे, administration चलाओगे, scientific temper का मतलब यह है, कि ठेक है, मैं बोल रॉंग कुछ, भाई साब, उसमें सही और गलत देख लो, कि हाँ, यह सही है, कि गलत है आपर, ठीक है, जो गलत लग रहा है, उसमें अपने दिमाग का इस्तमाल करो, बोलो कि सर, आपने गलत बोल दिया है, मतलब गलत को गलत बोलना, और सही को सही बोलना, इसको कहते है scientific temper, और वो भी अपनी बुद्धी का, यह फिर बोल सकते हो, अपने विवेक का इस्तमाल करकर, तो यह चीज़ें यहाँ पर हमारे देश की fundamental duties के अंदर ही बोला गया है, कि आप लोग को scientific temper generate करने है, तो society के अंदर में reasonable चीजों को बता होना चीज़ें, और Indian Science Congress जो है, वो बखुबी इसी काम को करने का काम करती है, अभी यहाँ पर इसके अंदर में, जो यहाँ पर यह scientific temper generate करने की बात की जा रही है, इसलिए अलग-अलग section के society को यहाँ पर इसमें connect करने की कोसिस की जाती है, ताकि सब को यहाँ पर understand कर सके, वरना फिर में वही उधान आप लोग को बताऊंगा, COVID-19 के टाइम पर यह बोला गया था कि नाक में नीमबू की बूंद डालो, और उस पर बोड़ी पर उस पर जान लेकर चली जा रही है, तो फिर उसका क्या फाइदा रहा गया, आप लोग यह बता दो, एक मिनट के लिए, तो इस चीज को सही करना जो है, वो बहुत ज़्यादे जरूरी है, तो इसी के चलते scientific temper generate करने का काम करती है, और इसलिए society को sustainable बनाने का काम करती है, ताकि हम लोग society को improve कर सकी, तो यहाँ पर यह Science Congress है, हर साल होती थी, प्राइम स्टोफ इंडिया जो है, यहाँ पर सिर्कत करते थे बकाइदा, पर लेकिन जो last वाली हुई थी, यानि कि 108 वाली, 108 वाली में सबस यहाँ पर दिया जाता है, सरकार के द्वारा, और वो जो fund इस्तमाल क्या जा रहा है, organizer के द्वारा, उसमें irregularities देखने को मल रही है, यहाँ पर इसके उपर में यह आरूप लगाया गया, मतलब क्या है, conduct कौन कराता है, यह question interesting आप लोगा बन जाएगा, directly exam में पुछ इसके बारे में immediately, बोलाए जाएगा कि आज की date में अभी एक तरीके का unresolved, यहनिकि इसका कोई solution नहीं निकाल पा रहा है, एक ऐसा disagreement देखने को मिल रहा है, Indian Science Congress के association के जो भी हाँ पर register society है, इसके जो event organizer है, और Department of Science and Technology, जो कि हाँ पर जिसको एक तरीके से Department of Science and Technology, जो Ministry of Science and Technology के इसके दर में आता है, इनिके Department यह पैसा देता है, यह क्या है, फंडर है यहाँ पर, आप लोग खुद देखो, मैं आप लोग को बोलो कि आप लोगों को basically क्या करने है, जिसे कि आज की date में, हम लोग बोले कि यार हम लोग को जगए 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 पेड लगाने, ठीक है, पेड लगाने के लिए पेड की sampling है, आप लोग को खरीदनी पड़ेगी, ठीक है, फिर उसको वहाँ पर ले जाना, उसको वहाँ पर लगाने है आपर, ठीक है, तो कई यह तो अपने आप काम कर सकते हैं, कई ऐसे हैं, जो कि अपने आप नहीं कर पाएंगे, तो उनको एक support provide कराना पड़ेगा, तो इन सब के पीछे basic कुछने कुछ पैसे की requirement पड़ेगी, और आप लोग के पास से पैसा नहीं है, आप लोग student हो, मैं आप लोग को directly बोल दियार, कहीं से युगाड करकर, आप लोग लगा दियार, पैसे वैसे ले लो इदर दर से, तो उसमें से 90% लो करेंगे, बोलेंगे कि ठीक है, पाटी बाटी कर लेते हैं, बहुत दिनों में पैसे आत लगे हैं, तो कुछ भी ऐसे होंगे, कि अपने जेव से भी पैसा लगा के हो सकता है, एक की जगए दो पेर लगा दिले जाकर, तो हर तरीके की चीज़े देखने को मिलती है, जब एक संगठन के अंदर में काम किया जाता है, तो यहाँ पर भी कुछ ऐसे ही देखने को मिलता है, थोड़ा बहुत उपर नीचे हो जाती है कई बार चीज़े, और हुई है, जो सरकार के द्वारा आरोप लगा जा रहा है, और जो डिपार्टमेंट है, यहाँ पर साइंस कोंग् कर दिया कि भाई साब हम लोग जो हैं, यहाँ पर पैसा नहीं देंगे, तो यहाँ पर यह बहुती बुरी कंडिशन देखने को मिली, इसके बाद में यहाँ पर जो यह साइंस कोंग्रेस होने वाली थी, यह होने वाली थी लखनाओ के अंदर में, ठीक है, यह फिर अब तक कोई ठीकाना नहीं है, तो इसकी वज़े से इसके उपर में दुनिया भर के अडिटोरियल और दुनिया भर के आर्टिकल लिखे जा रहे हैं, तो इसले vẫn अपर यह इन्यूज में, ठीक है, तो इसके बारे में सारी बात है मैंने आप लोगो बता दी, अब इसके हम करते हैं कि कहां से यह start हुई थी उसके बारें बात करते हैं आप लोग देख सकते हैं साथ वाली जो थी वह बैंगलूर के अंदर में हुई थी आठ वाली कहां पूरी ती जिसमें हमारी देश के प्रैमिस्टरस आप ने डिरेक्टली जो है ओनलाइन सिर्कत किया था यह आप लोगो बताना है तो यहाँ पर भले ही यह मिटिंग नहीं हो रही हो वो एक अलग बात है कि मिटिंग नहीं हो रही है पलेकिन उसकी थीम आप लोगो जुरूर याद रखना है और सस्टेनेबल का क्या मतलब होते है यानि कि नए रुकने वाला विकास ऐसा आप लोग बोल सकते है नए रुकने वाला यूज आप लोग साइनस एं टेकलोजी का इस तरीके से आप लोग बोल सकते है सस्टेनेबल का मतलब है कि इस तरीके से लेकर चलना कि आप लोगों ने मैं कहता हो न इससे आप लोगों ने माली ये फिलाल पेड़ काटने स्टार्ट किये तो at least उतने पेड़ लगाओ भी कि आने वाली generation के लिए उसका फायदा हो सके ठीक है तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते था तो याद रखेगा कोलकाता के अंदर में इसका उद्घाटन या इसका धकन खोला गया था 1914 के अंदर में और सोच कर देखो कि मोर दें 30,000 करीब साइंटी जो हैं वो इसके मेंबर से पर रखते हैं और कई बार जब इसके मिटिव होती साइंट किया गया था और यह तो कई बार आप लोगों से पुछा आ चुक है एक्जाम के अंदर में क्योंकि परसनी न्यूज कई बार आप लोगों से पूछ लेते हैं अब यहाँ पर यहाँ पर याद रखना अभी जो सब्सक्राइब करते हैं तो अक्सर ऐसे इंसान को हम लोग बुला ले करते थे जिसने के फिल्ड में कुछ थोड़ा वहत ठीक रखा है मतलब गाउं के इसाब से अच्छा निकल गया है तो उससे क्या होता है कि लोग जानते भी हैं और यहाँ पर थोड़ा सा उसका पर्मोशन हो जाता है और इसे के साथ में थोड़ा सा यह जाते है कि थोड़ा बहुत यार सामने वाला बंदा है तो 5-7,000 रुपे भी दे कर जाएगा कि यहाँ अच्छे से किर्केट करा लेना तो वहाँ से ही होता है कि अच्छा अब इसको अच्छे से लेकर चल पाएंगे ठीक है तो यह चीज़े आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो तो इसके बारे में सारी basic information है कि कहां कहां पर कैसे कैसे organize कराएगे कौन-कौन यहाँ पर है और किस तरीके से यहाँ पर यह मैंने बत आप लोगों बता होना चाहिए कोई भी confusion इसको लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए ठीक है आज एक छोड़ा सा initiative आप लोग के लिए स्टार्ट के जा रहा है कि यहाँ पर जो वीडियो के end में आप लोगों के लिए question रहा करेंगे वोई खटे रहा करेंगे और फिर उनके question को मैं आप लोगों से discuss क्या करूँगा और फिर उनके answer बताया करेंगे इसका जो भी article discuss करूँगा में उसी से related question हुआ करेंगे कुछ different भी हो सकते हैं ऐसा नहीं कि वही रहा करेंगे तो कोसिस क्या करेंगे कि कई सारे question regularly हम लोग discuss कर लें प्रिलियंस में बहुत ज़्यादा आप लोग इसका देखने को मिलेगा या free state pieces की आप लोग तयारी कर रहे हैं nds cds की आप लोग तयारी कर रहे हैं तो current वाला section रहता है ये तो current पढ़ने के बाद में अगर question practice कर लेंगे तो फिर आप लोग यहाँ पर इसको अच्छे से enjoy कर पाओगे तो इसको बोलेंगे हम लोग score booster ठीक है तो यहाँ पर slv है आप लोग के target के बीच में और आप लोग इस score के बीच में तो यहाँ पर अच्छे से score लेकर चलेंगे question दिखाया करूँगा और पहले एक बार question दिखा देंगे फिर उसके answer बताऊंगा video के end में ठीक ह सारे maximum आप लोग को पता ही रहा करेंगे क्योंकि आप लोग अर्टिकल को अच्छे सुनोगे तो सब question कहांसर आप लोग दे पाओगे और एक बच्छे ने मुझे करना mail करके कई सारी बाते बोली उसने पुराना इठाली है न्यूजवेवर पर मतलब नहीं उसने लग बाग का और 2021 का कई जगे के न्यूजवर उठा लिए और मुझे उनकी स्क्रीन सोट ले लेकर सेंड गिए ठीक है तो पता है क्या हो ला किरा है कि सर पहले आप फले से न्यूजव भी डिस्कस कर दी थी जो भी कंट्री हुआ करती थी एक एक कंट्री डिसकस करी थी मैप बेस्ट क मिला करेगा एक मैं विश्ट भी डाल दे करेंगे रेगुलर्ली ठीक है उससे फायदा होगा लोकेशन आप लोग की तयार होती रहेगी ठीक है और पर्सनी नियूज नहीं क्या करते था हम लोग मैं आप लोग को पिक्चर दिखाया करता था और पुछा करता था कि यह पिक कुछ initiative है जो हमसे start के जा रहे हैं ताकि एक effective हमारा discussion जो हो शांदार देखने को मिल सके और PDF आप लोग download करी रहे होंगे PDF में आप लोग ने देखा होगा सारी के सारी background information आप लोग को systematic way में लगा के दे जा रहे हैं तो इसको आप लोग download करते रहे हैं तो इसके लिए कोई भी डाउट आप लोग के मन में नहीं होना चाहिए अगर कुछ डाउट होगा तो बताना एक और छोड़ी सी information यह आपर जैसे कि आपर यह answer writing group है ना इसके अंदर में regularly आप लोग के नहीं हाँ पर यह PDF तो पोस्ट के जाती है आप ठीक है आप लोग ने देखा होगा यहाँ पर बहुत सारे बच्चे जो है ने विकल ठीक है तो जिसके पास में न्यूस वेफर यह यह अच्छा लगा मुझे मैंने यहाँ पर पेडिया पोस्ट की थी तो उसके नीचे निचे निचे लिघर पोस्ट करना इस्टार्ट कर दिया तो इसे फायदा यह रहेगा जिसके पास में नूस वेफर नहीं होता ह करेगी तो आप लोग अपना न्यूसेफर वगरे इसके अंदर पोस्ट कर सकते हैं फिर बोलोगे तो पांच बजे पोस्ट कर दूँगा तो जो भी हुआ करें आप लोग इसके अंदर जुड़े हो तो अपना जाल देगा ठीक है और आज के लिए मैं आप लोग उसे सोरी बो सोफ्ट्वेर होता है उसमें से क्या करना पड़ता है बैसिकली YouTube के साथ में जो होता है तो कई बार पता नहीं ऐसी condition देखने को मिलती है कि उसको connect करता रहता हूं बार-बार होता ही नहीं है तो फिर क्या करना पड़ता है उस software को install करना पड़ते है उसके अंदर में setting करनी पड़ती है कि हाँ पर यह पर्टिकुलर सब्टिवेर को synchronous कर सकें YouTube के साथ में और फिर जाके फिर वीडियो जो होती है वो लाइव होती है तो यह कोई बार इस तरहीं कंडिशन देखने को मिल जाती है अब रीजन समझ में आते हैं क्या होते है यह बीच बीच में देखने को अब लेकिन मुझे मखें को अपना उल्टरनेटिव पर अगर इस टाइम पर कुछ ऐसी दिककत होगी तो हम लोग बैठ के पुराना रिवजन कर लेंगे ए ठिक है पुराना बैठ के उसी के हिसाब से आप लोग लेकर चलिए तो आप लोग के उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने चाहिए इसके लिए बाकि कई सारे बच्चे कह रहे थे कि सर अपने आप आनी रहे हो टाइम पर हमको टाइम पर बुलाते हो तो मैं समझ पा रहा हूं यार आप लोग की बाव नह करने के लिए ठीक है चलिए अब आगे चलते हैं यहां पर यह काफी इंपोर्डेंट को बने गए हैं से और आर्टिकल को बहुत ही डेटेल में मैं आप लोग को से डिसस करूँगा और कोशन भी हर एक आर्टिकल से आप लोग को देखने को मिलेगे ठीक है तो इसलिए तया लोग निकल कर आते हो किसी विलेज के अंदर में से और किसी सिटी के अंदर में आप लोग जाकर रहते हों मतलब कई बार मैं अपनी बता दो एक्सपिरियंस तो मुझे पानी पसंद नहीं आया था ठीक है पानी ऐसा लगता था मैंने क्या ही पानी है यहां पर डेली में आक अधिश्य के लिए चलिए तो अधिश्य को देखकर रोना आ गया मैंने का यह कैसी रोटी है यार तो राजाओ की तरह रागरते थे तो मेरे सारे दोस्त है थे हम लोग कई सारे साथ में कि बाहर चलेंगे पढ़ाई करेंगे अच्छे से तो उसमें से आधे चोड़कर जिसका नहीं सर्वाइब हो रहा है वो चोड़कर भाग जाएगा तो यहां पर कुछ ऐसे थे कि वो सर्वाइब कर गए वाय साथ रुकना है तो रुकना है खाने पीने के ओपर तो नहीं भागने गए ठीक है घर जाकर तो बेसिकली नहीं दिखा पाएंगी हम लोग इस तर sustainability फिर बनती है, तो यहाँ पर बहुत सारी बीमारिया भी लगती हैं, आप लोग ने देखा होगा तो यहाँ पर चिता भी जब किसी एक particular region से आए हैं, और हमारे देश के अंदर में उनको लेकर आया गया है, तो यहाँ पर अफरीका कॉंटिनेट से हैं, आपर हमारे देश के अंदर में चिता को लेकर आया गया, हमारे देश के अंदर में सरद चिता थे ही नहीं क्या, थे पहले, पर लेकिन वो खतम हो गये थे, क्यों, क्योंकि आप लोग को पताओगा 6 के करीब की death हो गए थी पर अभी क्या हो है आप अभी हाँ पर लगबग एक साल के करीब होने को आए तो यहाँ पर जो इनकी जो female थी उनके द्वारा तीन बच्चे हाँ पर देगे तो तीन बच्चे देगे कहाँ पर ये देगे कुनू नेसल पाक के अंदर में तो अब इनकी संक्या increase होती ही नजर आएगी आप लोगे बता दो scientifically ये चीज बोली जाती है कि अगर कहीं से आप लोग इस तरीके से कई सारे आर्टिकल डिस्स केते हैं तो scientifically ये बोला जाता है कि जितने आप लोग लेकर आए हो ये मनाता है कि 50% तो उनमें से खतम होई जाएंगे क्योंकि 50% ही सर्वाइब कर पाएंगे क्योंकि हर एक इनसान जो है वो बहार तो आता है घर से निकल कर पर वो सर्वाइब तो कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो चले जाते हैं इसलिए आप लोगो बता दो मैं दूद लेता हूं आज की रेट में भी बकाइदा मतलब मैंने दही जमाना सीख रखा है बहुत ही शांदार तरीके की दही जमाता हूं मैं ठीक है क्योंकि मेरा काम ही नहीं चलता है तो दो ही तरीके होते हैं या तो अपनी आदत जो आप लोगों ने बना रखिए उसको छोड़ दो ठीक है या फिर उसको अचीव करने के लिए सारी सिच्वेशन ठीक कर लो तो मतलब बनाना सबजी बनाना जो भी मतलब एक मैं बढ़ाई मारूं मैं खहरा हूं कि अपने तरीके दूणने स्टार्ट कर दो ठीक है एक्सप्रिमेंट करकर यह प्योंकि मैं यार पिज़ा भरकर व वह स़ारी चीजह खागर तो सरवाई नहीं करूंगा। भुट्टा और केला दो मेरे इतने फैबरिट चीज रहे जिसमें मैंने उनको दबा कर खाया कई बार तो मतलब नहीं एक तरीके से सियत के लिए जो जो अच्छी रही मेरे लिए चीजे वो सारी चीजे मैंने फिर धूनना स्टार्ट कर दीए क्या क्या चीज मैं खाके सर्वा अगर Ki एक तो मान कर चली रहे इनमेंसे दस्तों जाने जाने लगे? अब यहां पर चीजे बड़ने लगे तो अच्छी चीजे है कोज क्या बता आज आता है death का कि हाँ पर जो फिग जो होते हैं वो छुटों को मार के खा जाते हैं कई बार खाने की वज़े से ठिक है यह समझ सकते हैं आप लोग यहाप यानिक एक तरीके से यहापर कई बार तो ऐसा ही रहता ना कि एक जानवर ने दूसरे जानवर को निप्टा दिया जबकि ह हापर अफरीका के अंदर में बड़े बड़े एरिया होते थे खाली एरिया थे यहापर ऊतनी एरिया नहिंद आप लोग देखने को मिलेंगे यह भी दिक्कत रहता है वहाँ पर आसानी से बच जाते है कई बार ठीक है यहाँ पर ऐसी च्छोड़े एरिया आप पर देखने को मिलते हैं तो इसलिए यहाँ पर यह थे कि 50% तो गाया भूनी होने तो कैसे हम लोग इसको ले कर चलेंगे उसके बारें बात की कि जाती है कि माहौल कैसे बनाइए कि ताकि इनको और ज़याद है improve के जा सके यह चीज़ आप यहाँ पर रहती है ठीक है आप लोग समझ सकते इसको तो यह चीज़ आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेगा अब एक question जो है यह मैंने जब पहली बार पढ़ाया था तो यह question KBC में पूछ लिया बाद में चीता जो है वो देखने को नहीं मिले यह बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो ठीक है तो कई बार इसे question पूछे आते हैं तो याद रखना जो चीता होता है इसका कई बार scientific name भी आप लोग उसे पूछ ले आता है क्योंकि इतने news में थे इनको लेकर देश के अंदर में लाया गया ठीक है तो इसको यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं एसिनोनिक्स जूबेटस ठीक है तो इसका scientific name आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि चिता का scientific name होता है तो यहाँ पर इनको हमारे देश के अंदर में ऐसा नहीं पहली बार यहां से लाने की कोशिस की गया है पुराने टाइम पर इरान से भी हम लोग नहीं सोचा था क्योंकि इरान के अंदर भी काफी लार्जी स्केल में जो है चिता पाए जाते हैं पर लेकिन सरकार का ये जो एक तरीगे से जो परियास था ये successful नहीं हो पाया उस टाइम पर इसको चिता डिप्लोमेसी का भी नाम दिया गया था कि चिता देश के अंदर में लाएंगे और आज की बात नहीं कर रहा हूँ 1970s की बात कर रहा हूँ खतम कब हो गए थे हमारे देश के अंदर में जब लास टाइम इसको देखा गया तो यहाँ पर थे basically महराजा इनका नाम याद रखते हैं आप लोग रामानुज परताप सिंग इनके द्वारा लास टाइम बोला गया था कि तीन चिता का सिकार इनके द्वारा किया गया इस तरीके से इनकी जो फोटो जो थी यह काफी जदा है आज की डेट में भी वाइरल होती है जब जब यहाँ पर चिता के बारे में हम लोग बात करते हैं तो इन्होंने वह नहीं एक तरीके सिकार करना कि हां सेर का सिकार कर रह है वो extent हो चुके यारी कि अब यहां पर नहीं है ठीक है तो फिर बोला गया कि यार food chain कैसे चलेगी हमारी उसके तो survive करना है तो उसके चलते फिर सोचा गया कैसे कैसे इसको improve कर सकते हैं तो तब यहां पर कि चीटा देखने को मिलेंगे अलग-अलग reason में हमारे देश के अंदर रहे वतारों में आप लोग यहां पर देख सकते हैं तो पर लेकिन condition क्या होगी condition यह होगी कि अंग्रेज भी चीज का सिकार क्या करते थे आप लोग ने देखा राजा रजवाड़े सिकार किया ही करते थे ऐसे condition देख सकते हैं तो इसकी वज़े से आज की डेट में हम लोग को इनको बाहर से लेकर आना पड़ गया और यह भी बकाइदा डिप्लोमेशी के थुरू काम किया गया स्टार्टिंग में तो यहाँ पर जैसे मैंने बता ना इरान वाला काम ही नहीं किया फिर यहाँ पर बोला कि साउथ अफ्रीका और नामीबिय से लेकर आएंगे तो हाँ पर जुगाट पानी करकर अब जाकर हमारे देश के अंदर में कुरू नेसल पाक के अंदर में हाँ पर चिता को लाने स्टार्ट किया दो जगे से ठीक है तो यह चीज़े आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं इसके बारे में एक को बोलते हैं लेपड और एक को बोलते हैं जैगवार इनमें जो सबसे इंट्रेस्टिंग मुझे परसनले लगता है वो लगता है जैगवार आप लोग इसको देखने को मिलेगी चीज़े थोड़ा सा अप लोग समझ सकते हैं कि यह थोड़ा सा हट्टा-खुटा आप लोगो सीजन बताए थे ख्राइप रभी जायद सीजन बताएथे कि उनके बीच वाला एक ये वाला सीजन होगे है ये इनके वाला सीजन होगे नो बीच ईसा लग रहा है कि आपई करनी छोड़ दिये भिल्कुल वाली फिलिंग आ रही है कि मैं नहीं करूंगा एक्सरसाइज बस मुझे खाना खाना गाना पकड़ा इवड़ का गया उसके बाद में एक्सराइज करना बिल्कुल बन तो यह वाली फिलिंग देखने को इसके question अकसर UPSC तो ऐसा पूछता है दूसरे exam में भी कई बार छोटा मोड़ा question आप लोग उसे पूछ ले आते हैं तो इसलिए इसके बारे में आप लोग हलका सा याद रखेगा क्योंकि जब question बनता है तो confusion नहीं होना चाहिए पहले तो इनकी बारे मैं आप लोगों बता दूँ जैसे कि यहाँ पर अगर मैं आप लोगों से बात करो इसको बोलते हैं International Union for conservation of nature यानि कि कैसे यहाँ पर data रखा जाता है कि कैसे हम लोग nature को conserve कर रहे हैं यह चिता African vulnerable category में है पर Asia के अंदर में खतम हो चुका है यह तो बोलता है कि आप लोग इनको बताता है कि क्या क्या चीजें हैं कहां कहां पर कि यह वंडरिबल हैं ऐसे हैं यह क्या बताता है यह कहता है कि जो भी ऐसी चीज है उसका व्यापार आप लोगों नहीं करने हैं यानि कि खरीदना बेचना नहीं, आप लोग उसके वयापार करे जा रहे हो, तो इसको बलता है, convention on international trade, endangered species of wild fauna and flora, यानि कि पेड़ पोधे, फूल पत्ती, जीव जनतु, अगर कोई भी ऐसे हैं, जिनको endangered की category में रखा गया है, मतलब जल्दी खतम होने वाले हैं, उसका गार म पहुच रहे हैं, तो उनका कोई भी वयापार, आप लोग उनको कोई भी trade नहीं करोगे, तो ये proper international level का convention है, इस चीज को रोकने के लिए, और अगर करता होगा पाया जाता है, तो फिर उसके खिलाब जो है, action भी लिया जाएगा, ये याद रखना, कई बार question आप लोग उसे 75 में, ठीक है, तो ये question बूचा गया थे हैं, आपर, तो याद रख लेना, trade करना, वया पार करना, emergency के time पर बिल्कुल बंद कर दिया था, ठीक है, तो emergency देश में लगी, तो इसका trade वया पार बंद कर दिया बिल्कुल, तो उसके साथ में connect करके राख लेना, जिसने tiger project के साथ साथ में tiger case आप लोग याद रख लेते हो, connect करके, 1973 का, तो इससे क्या होता है, जो आप लोग cooperative way में ऐसे study करते हो, एक fact के साथ में, किसी दूसरी के साथ में connect कर देते हो, तो लंबी समय तक आप लोग उसको याद रख पाते हो, ठीक है, और यहाँ पर यह appendix होता है, एक तर characteristic आप लोग देखोगे, bigger in size होते है, as compared भी हाँ पर asiatic चिता, ठीक है, यहाँ लोग को देखने को मिलेगे, लंबाई की उसमें, ठीक है, यह क्या होता है, यह smaller होते हैं, पर लेकिन bulk की type क्यों होते है, ठीक है, यह जो अफ्रेकन चिता होते हैं, तो इनका structure देकर कई बार आप लोग बोलते हो, यह 2005 में बनाएगी, और जब project tiger देश के अंदर में आया, तो इसके help करने के लिए, support करने के लिए, यह body बनाएगी, वो भी worldwide fund की help से, तो यह question कई बार पूछा गया भी recently, कि कि किसकी help से बनाएगा भाई साब इसको, यह worldwide fund की help से बनाएगा था, ठीक ह और इसको जो head करने वाले होते हैं, वो environment minister है, याद रखेगा, यह भी question आप लोगों से पूछाते हैं, जो national tiger conservation authority है, तो यहाँ पर कौन इसको head करता है, तो environment minister head करते हैं, और environment minister कौन है, यह आप लोग को बताना है, ठीक है, हमारे देश के समिधान के अंदर भी आप लोग को यह देखने को मिलती है, ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग constitutional angle भी हाँ पर question मन लिया जाए, तो confusion आप लोगों नहीं होगा, तो इसके बारे में भी आप लोगों से मैं question कई सारे discuss करूँगा, ठीक है, तो देखेंगे क्या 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 आप लोगों ने इसके बारे में सीखा ह ठीक है, यह चंबल रीवर की ट्रीब्यूटरी है, इसको इस्टैब्लिस किया गया था, यह वाइलाग सेंचुरी और फिनेसल पाग 2008 में, ठीक है, तो जो भी हाँ पर चिता को introduce करने का जो नेसल प्लान था, उसके तरह जिसको लाए गया, और यह मध्य परदेश के अंदर म बेसिकली आप लोग को देखने को मिलेगा, तो question भी पूछ जाए हाँ पर, तो confusion नहीं होना है, ठीक है, और फिर से बता दू जो भी आप लोग यह PDF, PPT वगरा डाउनलोड करते हो, यह Hindi और English में, कई सारे बच्चे पूछते रहेते हैं, सर हिंदी में है कि English में, दोनों में है यार, एक बार खोल कर तो देख लेगरो, उसको, उससे पहले ही, आप लोग पहले questioning करते रहते हो, ठीक है, एक question है आपर, अभी अगर आप लोगों से में question की बारें बात करूँ, तो बात की जा रहे है कि, how did the chita become extinct in India, इंडिया में extinct कैसे हुआ, ठीक है, इसी के साथ में ह यहाँ पर action plan क्या है, चिता को reintroduce करने का, तो यह question आप लोगों से पूछा जा सकता है, exam में directly, अब क्या होगा, extinct क्यो होगा, अगर मैं आप लोगों से पूछो, एक मिनिट के लिए सोच के 2-3 point बताओ, जैसे कि, एक तो उनका सिकार किया जा रहा है, ठीक है, तो उनको एक habitat जो होता हो जा रहा है, तो बहुत सारी चीजे हैं, जो कि आप लोग directly सोच के जरा सी देर में लेख सकते हो, कि reason के extinct होने के, आप लोग अगर बाहर गये हो, अपना गाउन छोड़के, वहाँ पर basically फिर वहाँ से वापस भाग के क्यों आए, वाइसा महाँ पर खाना सकते हैं कि pollution इतना जादा था, ठीक है, वहाँ पर 24 गंडे सारे काम अपना भी करने पड़ते हैं, इसलिए चोड़के भाग आए हम लोग वहाँ से, ठीक है, तो यह points आप लोग बना सकते हो, बहुत आराम से चीजों को understand कर सकते हो, ठीक है, question इसे कई सारे दोंगा, मैं 3-4 question basically topic से जो मैंने आप लोगों पड़ा है, लगबग 4 question मैं आप लोगों से discuss करूँगा, एक UPSC का question भी है, तो देखूँगा कितने अच्छे से आप लोगों ने article सुने, और फिर बदा चलेगा, कि हाँ आप लोगे कितने marks हैं, वीडियो के end में जब मैं आप लोगों से discuss करू आने वालों, ठीक है, परसाद मतलब, वो मैं तभी बताऊंगा, परसाद कैसा है, परसाद एक scheme है, मैंने सोचा कि परसाद भी खिलाई दूँ, वैसे article के अंदर में परसाद नहीं था, पर मुझे लगा, कि मैं परसाद खिला देता हूँ आप लोगों, तो एक परसाद scheme भी डिब्रिगर, जो केंदा है, आपर इसको include कर ले गया है, किसके दोरा, ministry of tourism के दोरा, स्वेदेश दरसन scheme के अंदर में, तो यहाँ पर हमारी देश के अंदर में तुम्हें आप लोगों बताऊंगा, यह बताऊंगा, दुनिया भर में कई सारी ऐसी country हैं दोस्तों, जिनकी ज लोग है, बाहर घूमने जाते हैं, विदेशों में, वहाँ दुनिया भर का पैसा फोक के आते हैं, बोलता ना, प्राइमिस्टर मोती ने कि साधी करने जाते हो, अपने ही देश में कर लिए, अपने देश में अपनी इकनों में फायदा हो जाएगा, तो वह बाते आप आतमे ही जाने, अपने टंडा बोरी उठाया, कहीं गूमने निकल गे, मतलब एक आधरात के लिए अपना, ऐसे जिसे आज निकले, कल रुक के परसो अपना वापस आगे, फिर दो दिन में आगे, तो अपने इस तरीके से जिसे गया होता है, रिफ्रेस्मेंट हो जाता है, तो यह मेरा चलता रहता है बीच-बीच में, आपको नहीं पता चलता है, क्योंकि आप लोग का लेक्चर नहीं रुकता है, ठीक है, पेक एंड वे वह चीज़े चलती रहते हैं, मेरी कई बार, मैं जब लगता है कि हाँ यार, चीज़े हो रही है, आप निकल देना चाहिए आप लोगों से इस scheme के अंदर में include किया गया तो स्वेदेश दर्सन के वारे पहले मैं आप लोग को बता दू अच्छे से यह scheme आप लोगी cover हो जाएगी बहुत ही चांदार तरीके से और कोई question आप लोगों से scheme के वारे पूछ ले तो आप लोग फिर यह बोलते हो कि यार यह scheme तो इतनी पुरानी है कैसे आगी यार नियूज में इसलिए आगी वैसा अब इसके ऊपर में कुछ ने कुछ incident होगा ठीक है जो मतली वीडियो थी उसमें आप लोगों देखा हो कितनी सारी scheme मैंने cover की वहापर तो उसमें बकाइदा section है इसका schemes वाला तो उसको आप लोग ज जाएंगी कहां आप पर provide कराएंगी दोनुज़ जगे मिल जाएगी जहां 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 भी आप लोग अप्लिकेशन पर भी अप्लोड कर देंगे ठीक है और यहां पर जो टेलिग्राम वगर है उस पर भी पोस्ट कर दोगा जो एक तरीक से सारी आप लोग यहां पर मिल जा जा कर जाओगी तो यहां पर भी आप लोग देखने को मिल जाएगी इसके साथ भी आप लोग कर सकते हैं तो यहां आप लोग की पूरी की पूरी तो इतनी टैसरी पोसिबल नी है पर हां उतने टाइम में लगबग मुझे लग रहा है इसके अंदर में तो 60 के गरीब यहाँ पर आप लोगी 30 के करीब test series test conduct करा जाएंगे जिसमें आप लोगे 20 तो yes के होंगे और लगबग 10 आप लोगे cset के होंगे इसी के साथ में आप लोगी weekly test होंगे काफी सारे लगबग 30 के करीब आप लोगे weekly test आप लोगो provide करा जाएंगे फटा फट जिससे आप लोग अपनी practice कर सकते हो तो वो चीज़े देखने को मिलेगी और अभी price जो है वो काफी कम है आपर इसका और इसमें भी coupon code लग रहा है आप लोगा old student को coupon code लग रहा है 1000 ठीक है और new student का जो coupon code लग रहा है वो 500F को use कर सकते है old or new यह आप लोग का 8 तारिक तक है यहनिके आप लोग को यह काफी सस्ता पढ़ जा रहा है भी लगबग 3000 के airfare में इसके बाद में 8 तारिक के बाद में यह coupon code भी हटेगा और फिर उसका normal price आएगा पर जो normal price भी होगा वो भी इतना analysis किया गया पूरी team के द्वारा कि फिर भी सबसे सस्ता ही आप लोग को देखने को मिलेगा market में जो भी available है ताकि एक affordable और quality study के साथ में आप लोग को चीज़े provide कराए जाए ठीक है एक ही course में दो course आप लोग के आजाएंगे उतने ही price में old वाला coupon code लगने के बाद में आप लोग का फिर यहाँ पर यह discount मिल जाएगा इनके लोग फाइदा उठा सकें इसका क्योंकि बाद में पता चलता है तो फिर बोलते हैं सर हम तो ऐसा करना था पैसे refund कर दो तो उसमें फिर दिक्कत होती है कोई न कहीं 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 क्लासी जोइन करता है ठीक है अगर ऐसे लिए family हाँ पर affordable आप लोग को चीज़े provide करा रही है और इसमें मैं एक बार बता देता हूँ वीडियो के अंदर में तो यार इसमें मतलब ज़्यादा है ऐसा तो कुछ होना है चाहिए क्यों कितने सारे टीचर यार वो सारी इतने सारे बच्चे जुड़े हैं सत्तर हजार से करीब बच्चे अभी फिलाल जो है application पर जुड़े हैं जो serious बच्चे है ठीक है तो थोड़ा सा कुछ नहीं initiative होते हैं और कोई teacher आप लोगो बताता नहीं है तो कम से कम मुझे थोड़ा सा बता लेने हैं तो कम पता चलता है कि सर पता आपने class launch कर रखी है हमने कहीं और ले लिया था तो हाँ पर आकर कई सारे बच्चे बोलते भी हैं कि सर बता दिया करो तो इस चीज को तो क्योंकि आधे ऐसे उतने कई बार कि पहले connected थे अभी फिलाल कुछ और कर रहे हैं जोब कर रहे हैं किसी दूस साथ में connect करेंगे basically तो उसमें आप लोग को जो selected candidate है वो आप लोग गाइड करते भी नजराएंगे तो इससे आप लोग को फायदा रहेगा कि prelims को कैसे लेकर चलना है तो वो उसके अंदर में free है अगर कोई बाहर का join करना चाहेगा उसके लिए तो उसके लिए minimum price रखा जा जाएगा तो इसके बारे में information आप लोग को provide करा देंगे इससे आप लोग अपनी study को श्यांदार तरीके से आगे लेकर चल सकते हैं foundation course वाले इसको मत लेना क्योंकि foundation course वाले में ओलेडी सारी चीज़े cover होई रही है यह तो उनके लिए जिन्नोंने कुछ किया नहीं है और अ तो आप लोग ने prelims और मेंस के point of से दोनों पढ़ रखिए तो आप लोग प्रेसान मत होना पर फिर भी लग रहा है किसी को लेना है तो old वाला coupon code यूज करकर आप लोग लेने नहीं सरम तो बिल्कुल prelims के focus पे बिल्कुल पढ़ रहे है हम लोग ने बिल्कुल पढ़ाई नहीं किया है foundation code जोन करने के बाद भी लेना नहीं चाहिए पर फिर भी आप लोग को जो suitable लगया उसमें क्या बोल सकता हूं ठीक है तो कोसिस करना की foundation course का ही revision कर लो अच्छे से लेकिन लग रहा है कि मतलब देखो यार यह आप लोग का design है अगर आप लोग का allow कर रही है pocket त जब जब आप लोगों को यहाँ पर सर्दी नजर आती है तो उसमें फोग आप लोग को देखने को मिलता है मैंने बोला था कि जिस दिन में लेट हुआ गोरना उस दिन पानी नहीं पिया गोरू का बीच में तो पानी के लिए मत बोलो please ठीक है क्योंकि मुझे लगता है कि म मिलते हैं तो इसके चलते हैं पर अभी बहुती अच्छा एक सोलुशन निकाला जा रहा है कि अब कोहरे में भी नहीं थमेगी रेल गाड़ी की रफ्तार और एक्सिडेंट वगरा भी रोके जा सकते हैं रीजन कहा है इस डिवाइस का इस्तमाल यहाँ पर किया जाएगा ठी इससे कि आप लोग चीज़ों का समझ सकते हैं यह एक ऐसी डिवाइस है जो कि अलग लग लेवलों पर डिस्टिब्यूट की गई अलग लग रेलवे जोन के अंदर में अगर लग जाती है तो बहुत ज़्यदा इसका देखने को मिल जाते है अब क्या है यह इसके बारे में दिस्प्ले करती है आपर जो की लोको पाइलेट होता है उसको लोको पाइलेट मंदब जो ट्रेन चलाने वाले होते ना उनको लोको पाइलेट बिसिकली बोला जाता है तो सिगिनल के बारे में क्रोसिंग के उपर में मैंमेड क्रोसिंग है फिर अनमेड क्रोसिंग है पर्म कवच टाइप का हमारा जो सिस्टम लोंच के गए था तो वह एक्सिडेंट रोग ने के लिए था यहाँ पर मैं फोक के बारे बात करो तो दोनों को लेकर आप लोग कन्फ्यूज मत होना है यहाँ ठीक है तो यहाँ पर यह क्या करता है बेसिकली यह कहीं न कहीं जो आगे कित लोग क्या है कि गुए खासकर में बात करूंगा नोर्फ इंडिया के गोarp पड़ रही है है घो मने यहाँ एक तरीके साव लोग देख सकते हिं बहुत सारे लोग जाता है तो जैसे नौर्फ इंड्य मे घंढ पड़ती है तो नोर्फ इन्टिया में जो railway system है वो यहाँ पर कहीं न कहीं एक बंद होना ही start होने लगता है तो यहाँ पर science and technology का इस्तमाल करकर हम लोग यहाँ पर अपनी speed को बरकरार रखे हुए है तो time पर train चल रही है आज की date में भी तो यह फायदा आप लोगो देखने को मिल रहेगा कि 160 km की speed maintain रख पारी है इस device की वेशे वरना यह possible ही नहीं था तो यह पहले से information आप लोग के सामने रख देती है जिसे कि आप लोग रास्ते को clearly understand कर पाते है खास कर जो local pilot है और इसको आगे लेकर हम लोग चल पाते है तो यह फायदा आप लोग यहाँ पर इसका देखने को मिलते है तो मतलब एक device है जो कि transportation sector के लिए बहुत ही important आप लोग यहाँ पर देखने को मिलते है इसके बारे में आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हो ठीक है यह स्वेदेश दर्सन scheme जो है इसके अंदर में किसी भी अगर चीज को include कियाता है तो आप लोगों से question बन सकते हैं तो हलका सा अच्छे से मैं आप लोगों बताऊंगा तसलिय में एक एक point सुनकर चलिएगा दो scheme cover कर दूँगा इसी के अंदर में एक तो स्वेदेश दर्सनी scheme हो जाएगी आप लोग की कहा कहा पर क्या कै सरकेट है सारी बाते बताऊंगा दूसरा फिर आप लोगो परसाथ भी खिलाऊंगा ठीक है तो दोनों scheme क्यों है हमारे देश के अंदर में उसके बारे में भी आप लोगो बताऊंगा कहा कहा पर क्या के system create के जा रहा है ये भी होगा और इस से लेटेट एक question भी होगा जिसको वीडियो के end में मैं आप लोगा attempt कर वाऊंगा ठीक है और बागी feedback भी देदे ना जितना भी आप लोगो वीडियो अच्छी लग रहे है अच्छा लगता है जब feedback आप लोग देते हो आप लोगा target है देखता हूं कब तक आप लोग achieve कर पाते हो ये 10k target आप लोगा है है कि हमारे देश के अंदर में ट्यूरिजम येन के परियाटन बढ़े और कहां पर बढ़े ऐसी जगह उपर बढ़े जो कि हमारी कल्चर के पॉइंट अप से भी काफी इंपोर्टेंट है तो स्वेदेश दर्सन स्कीम एक गवर्मेंट का इनिशेटिव है ट्यूरिस्ट का experience enhance करने के लिए यान के बढ़ाने के लिए और इसी के साथ में जो ऐसे destination है जिनको कोई जानता नहीं है lesser known destination आप लोग को बता दो हमारे देश के अंदर में वह गूमने स्टार्ट करें अपने देश के अंदर में ऐसी जगह आप लोग को देखने को मिल जाएगी आप लोग स गरो पैर हमारी देश के अंदर में जो सी पैरेंट मिनिस्टी ए जो कि हाँ पर स्वेदेज दरसाइं इसकी को मिलता है यह सब यह लोग देटरी तुमारे हाँ पर जितने भी अच्छे अच्छी पोजिशन है आ पर जहां लोग घूमने आ सकते हैं उनके रास्ते वगरा सारी चीजे उसके अंदर में प्रोवाइड करा दो ता कि अगर कोई घूम कर आये तो उसको लोगे क्यार सही जगह घूमने आये थे फाइदा के और इससे सबसे बड़ी बात आप लोग देखो अगर कोई भी हमारी देश के अंदर में ऐसा सिस्टम डवलफ किया जा रहा है ज जब कहीं पर आप लोग एक साफ सफाई करने वाले भी रखोगे कोई ना कोई हमापर गेट पर भी कोई रखोगे हमापर टिकेट वगएरा लेने वाला वह सारी चीज़ आप लोग देख सकते हैं तो यहाँ पर यह सारी फेसिलिटी प्रोवाइड करा जाती है तो कई लोग अगर आप लोग देखो टीक है इसी के साथ में वैसनों दे भी चले जाओ यह दरगहा पर आप लोग चले जाओ या किसी चर्च के अंदर में आप लोग चले जाओ तो यहाँ पर आप लोग को यह देखने को मिलेगा बहुत ही एक तरीके से लोकल एरिया पर इसका और एकनोमी के पॉइंट उप से काफी पॉजेटिव होता है तो ड्राइविंग फोर्स होता है उस लोकल एरिया में एकनोमी ग्रोथ का यह तो यह आप लोग को लिखने के लिए आप लोग के लिए इंपोर्टेंट चीजे हैं ठीक है तो कल्चर कई बार लोगों की रोजी मिलए Hetया सार्कीट एकर यह सार्कीट हो गया तो यहाँ पर इनको इस तरीके से कृनेट किया जिसे क्रसेनजी के नामकी अग मिलेगा सूफी सरकीट भी हाप अप लोग को देखने को मिलेगा त्राइबल सरकीट भी तो इस तोटल मिलाकर 15 सरकिट आप लोग यहां पर यह देखने को मिल रहे हैं जिनको ट्यूरिजम के पॉइंट ओप से डवलफ किया जा रहा है कि अगर आप लोग घूमने निगलो तो आप लोग हर जगह घूमकर आ जाओ उस पर्टिकुलर इन्फोर्मेशन से केनेक्टेड जो भी प्रोपोर ट्यूरिजम की बात की जा रही है ऐसी ऐसी भी चीज़े हैं आप लोग जानकर हैरान होगे कई जगह होटल वगरा नहीं है गाउं में जो घर है वो यहां पर एजे होटल के तोर पर सर्फ करते हैं अथीती देवो भाव वाला कॉंसेप्ट फोलो कियाता है तो द कोई घर में रहने आएगा उसको खाना पिना प्रोवैड कराएंगे तो उनकी भी रहन सेन खान पान अच्छा होना चाहिए तो यह चीज़ा आप लोग यहां पर अंडस्टैंड कर सकते हैं तो यह पूजिटिव एंगल आप लोग यहां पर देखने को मिलेगा ठीक है तो अलग अलग तरीके साउत में चलेगे तो अडली डोस आप लोग ने इंजोय कर लिया हांगी कोई लोकल सामान है उसको भी आप लोग लेकर आगे तो यह क्या क्या चीज़े हैं यह कल्चर है नूर्थ इस्ट में जाओगी तो इतनी खूब सूरच चीज़े हैं आप लोग म भी दर में करने वाले कहीं होग लोग रहते हैं हजार लोग तो हाँ पर होटल इंड़िस्ति डपलबफ फॉने स्टाट हो या उस पर्टिगलर रीजन के अंदर में तो एकनूमी पर बहुत ही इंपट पडता है ये बात आप लोग बोग सकते हो तो इसलीए हांपर यह स्व वहां के गाता हूं भारत का रहने वाला हूं भारत की बात सुनाता हूं बुलता है ना North India South India में भेध में वहां दिल से हमारा लूत है नहीं चाहिए North इस्ट में जाओ चाहिए West में जाओ हर जगह हमको भाता है यह मेरे 2023 सीक्टर उसकी माफ लोगो देखने को मलती है यह भी हां पर जो कि हां पर बात करते हैं कैसे need for करने हैं और wtedy history of tourism यहाँ पर इसको लेकर चलती है ठीक है ताकि चीजों को अच्छे से लेकर चलती है फिर से वही है कि भाइसाब जो भी हमारे pilgrimies है खासकर जो हमारी देखो एक तो है कि नोर्मल चीजों को भी develop करना एक है कि हमारी जो religious या फिर culture के point of से चीज है उनको develop करना तो उसके उपर focus देते हैं कि रेल रोड ट्रांसपोर्ट यह वाटर ट्रांसपोर्ट उनको आप लोग को देखने को मिलती है तो बहुती basic सी चीज़े है जिसको लेकर आप लोग के मन में नहीं होना चाहिए और इसका तो सेकेंड वर्जन भी आप लोग को देखने को मिलेगा जिसको बोलते हैं यहां पर स्वेदेश दरसन पानी के अंदर में जाकर आप लोगो मश्रीय दिखाते हैं ठीक है उनको बतला घूमती रहते इतना अच्छे से इतना अच्छे से मेंटेन के अन्डबानी को बार के अंदर में वहाँ पर बकाइदा उसके लिए पूरी टीम है कि कैसे उसको अम लोग अच्छे से लेकर चल लेकर चल रहे हैं बहुत सारी ऐसी इवन जो गाउंवाला मुझे बड़ा अच्छा लगा था गाउं में बकाइदा ऐसे तरीके सिस्टम क्रेट किया गया है कि अथीति देवो वाला काम तो उसको और अच्छे से बीच ट्यूरीजम जहां-जहां हमारे लोग अब देखो हम अकबर ने पहली बार यहाँ पर ज़ाकर बीच देखा था बताइए डान्रेगल यहां नहीं पहाडी एरियाओं में कोई आता है वरफ बारी पहली बार कोई देखता है तो यह लगता है वाओ यार्फ जारे एक तरीके से बारी बारी आप लोग है है पर सामने निकल कर आते हैं तो यह चीज़े क्या है अगर आप लोग इसको देखोगे तो यह कही न कहीं एक तरीका है जिसके थुरूं यहाँ पर आप लोग चीजों को अच्छे से डवलाफ कर पाते हो और जैसे जैसे चीज़े बढ़ती है उससे फायदा क्या होता है इससे तोनों को फायदा होता है एक तो देश में इंटिग्रेशन आप लोग को देखने को मिलेगा जाद से जादर लोग एक जगे से दुरी जगे पर जाते हुए नजर आते हैं और सी के साथ में कि इंपोर्टेंट क्या होता है एकनोमिक पॉइंट अपसे यहां पर काफी सारी चीज़े बढ़ती नजर आती है एक तरीके से आप लोग बोसते हैं एक चीजों को जादे से बढ़ावा दिना ट्यूरीजम के पॉइंट अपसे कैसे कैसे हम लोग और चीजों को बढ़ा सकते हैं एक दूसरे के साथ है मिलके तो कई रूसरे मिलेगर मिलकर groups या जो है वो बढ़ा आदे हैं कि हाँपर क्या चीज के पउंपर सकते हैं और इसमें लोगàiर के बीजनस में ब्या के तूलकल समसकते हैं तो यह पूरी की पूरी दो स्केम कवर करा दी और रीजन क्या था उसके बारे मैं ने बता दिया तो इसके उपर भी आप लोगों से मैं कुशन डिसकस करूँगा वीडियो के एंड में टोपिक समझ में आया या फिर नहीं पहले आप लोग यह बता दीजिए ताकि मुझे काफी अच्छा लगा इसके बारे मैं लगा कि आप लोगों से बात करू तसलिमें यह काफी इंपोर्ण है यह बारे में basic information कई सारी आप लोगों से तो मतलब एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं और हो सकता है कि आने वाली जनरेशन भी उन्हीं को पड़े हाला कि अब तो चेंज करती है नेसला एजुकेशन पूलिस ने पर लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत बद है क्या देखने को मिलती है यह personally feel होता है हमारे education system के अंदर में उसके अंदर में एक innovation की काफी ज़दे कमी आप लोगो देखने को मिलेगी मतलब चीजों को ज़्यादतर है कि हाँ complete कर लो बस पर लेकिन जो इंसान है वो कुछ अच्छी सी learning जो हता है एक तरीके से कि learning करके कम से कम वो अपनी earning करने start कर सके जो बच्चा है उसको जल्दी से जल्दी self dependent बना सको हमारी देश के अंदर में ऐसा नहीं है फोरन में अगर कहीं पढ़ने जाते हैं जैसे 9 और 10 के बच्चों का आप लोग आसानी से पढ़ा सकते हो आज की डेट में आसानी सी ट्यूशन आप लोग दे सकते हो यह इतना आसान है कि आप लोग इसके लोगी प्रिपेशन की प्रिपेशन होगी और आप लोगों की पोगिट मनी निकल जाएगी तो घर के उपर में आप लोग की डिपेंडेंसी नहीं रहेगी यह बहुती लार्जी स्केल पर आप लोग इसका इस्तमाल कर सकते हो मैं आप लोग को बता दू जहां पर जिसे रहा करते लोग लोग को अपकार मालिक के बच्चे देखने को मिल जाएंगे मुहले परोस के दो-तिर बच्चे देखने को मिल जाएंगे और जब यह पना चलता है कि यह यूपसी की तहरी कर रहा है तो लोग उलेडी उनके आखों में चमाक आ जाती है अच्छा यह तो यार सीरियस है ठीक है तो आसानी से अपने बच्चे को पढ़ने के लिए भेज देते तो आप लोग महां से अपना जो है थोड़ा बहुत खर्चा निकाल सकते हैं असानी से पर लेकिन ऐसा मत करना बहुत जादा फीस ले लिए कि जो भी कोई उनसे जादे फीस ले रहा है उसके आधे म अपनी पढ़ाई की पढ़ाई हो जा रही है और खर्चा का खर्चा निकल जा रहा है तो यह चीजे बकायदा फोरन में सिखाई जाती है पर हमारी देश में क्या है इसको कोई नहीं बताते है आप लोग को नोर्मल देखा जाए तो हाईयर एजुकेशन तक भी आप लोग पीचेडी भी कर लोगे ना फिर भी आप लोग यह पास में कोई ऐसी पर्टिकुलर इस्किल नहीं होगी कि जोब मार्किट में आप लोग जाकर टेक सको तो यह हमारी देश के एजुकेशन सिस्टम का सबसे ज्यादा खतरनाक एक ऐसा एरिया देखने को मिलेगा जिसके आप लोगों याद होगा मैंने आप लोगों से डिसकसन किया था कि हमारे देश के अंदर में जो एजुकेशन है ना याद रखना यह पहले स्टेट लिस्ट के अंदर में आया करता था जिसे नहीं साथवे सेडियूल के अंदर में तीन लिस्ट होती है एक को बोलते है यू आप मिलके काम करते हैं अच्छे से और यहाँ पर center और state जो हैं वो मिलकर काम करते हैं इसलिए national education policy जो central government के द्वारा लेकर आएगे जिसका जिक्रिस आर्टिकल में बार बार किया गया वो सारे के सारे state जो है उसको implement करते वे नज़रा रहे हैं अपने अपने level पर थोड़ा बह engineering बीट्यक करते करते आप लोगों को लगा कि नहीं यार गलब जगया पहली साल में छोड़के आप लोगोंने कोई दूसरी चीज़े श्टार्ट कर दी तो यह साल बेकार नहीं होना चाहिए इस साल को भी consider करना चाहिए था तो यह start किया गया अभी एक साथ में दो दो बात निगल कर आती है कि education system को कैसे हम लोग skill में develop कर सकते हैं और इस skill से कैसे job market के साथ में connect कर सकते हैं यह gap अभी भी हमारे देश के अंदर में देखने को मिलता है और इसलिए reason यह है कि जब भी कोई बच्चा अपनी qualification complete कर लेता है उसके बाद भी वो market की तरफ को उठा के द बढ़ रही है जो graduate है पोस्ट graduate है पर लेकिन employment जो है वह available नहीं है यानिकि unemployed youth की संक्य हमारे देश के अंतर में बढ़ती हुजा रही है कि बढ़कर अभी 34% हो गया है कब है यहाँ पर 2021 के अंदर में अभी अगर 2024 के बारें बात करें तो यह आप लोग लगबग 35-40 से करीब आप लोग को देखने को मिलेगा इतने large scale पर दिक्कते देखने को मिल रही है तो यह कहीं न कहीं क्यों है यह इसलिए है क्योंकि education system को complete करने के बार में भी कहीं पर भी कोई guarantee नहीं है एंड तक भी कि आप लोग को जो मिल जाएगी या फिर कोई यसी skill मिल जाएगी कि आप लोग अपना पेट पूजा कर सको वह अलग बात है कि मैं कहा रहा हूं कूशन पढ़ा लिना वह था आप लोगी capability है कि आप लोग उने इ national education policy आज से नहीं हा रही हमारे देश के अंदर में मैंने याद रखने का तरीका बताया था 1968 में पहली national education policy लेकर आएगे थी इसको उल्टा कर दो 1986 में दूसरी education policy लेकर आएगी और अभी recently तीसरी education policy लेकर आएगी है अब तक भी education में जितना spend करना चाहिए खर्चा करना चाह इसके लिए मैंने तो solution बताया था सरकार तक पहुचा दो यार कि government school के अंदर में सबसे खतरनाक चीछ जो मुझे अपनी एक irony देखने को मिलती है देश की मतलब हम लोग क्या करते हैं 12 तक का तो हम लोग को private school में पढ़ना है ठीक है 12 तक का private school में पढ़ना है क्योंकि 12 तक का graduation करने के बाद में हमको या graduation के लिए हम लोग को एक अच्छा government institution चाहिए तो यह ऐसा माहूल ऐसा देश के अंदर में create work है जबकि foundation हमारा 6 से लेके 14 साल के लिए हम लोग free and compulsory education provide कराते है और बकाइदा 86th constitution amendment किया था 2002 में यह चीज हम लोगोंने provide कराने के लिए पर आज तक भ language यह कैसा barrier है मैं आप लोग को बता दूँ मैं state board से निकल कराया state board से निकल के आने के बाद में English adapt करने में मेरे पसी ने चुट गए मतलब एक तरीके से आप लोग समझ सकते हो कि जब हिंदी से English में आप लोग जाते हो ना तो आप लोग को इतनी सारी problem होते जिसके कुछ पर आप लोगो थोड़ा सा patience रखना पड़ेगा उसके उपर काम करना पड़ेगा अभी कई सारे बच्चे पूछ रहेते भी एक बच्चे का ओर में mail देख रहा था उसने बोला कि sir मैं जो हो particular local area से आता हूं तो यहां पर यह language follow की जाती है मैं सोच रहा हूं कि अभी आपने जैसने application के उपर में Hindi की भी classes start हो रही है वहाँ पर ठीक है तो इसके चलती करहा है कि sir में Hindi ले लो क्या compulsory subject था नहीं तो मुझे कोई और local language लेनी पड़ती है वहाँ ठीक है तो आप लोग समझ सकते इसके लिए क्या करो आप लोग पुराने पीवाई क्यूज उठा के देख तो पहले अपना आपको prepare करो अगर Hindi medium में देना है sir paper English medium में देना है बहुत सारे बच्चों का एक confusion रहता है ये आप लोग खुद बता दोगे at least NCRT एक बार उठागर पड़ो NCRT पढ़ने के बाद में आप लोग को पता चल जाएगा कि आप लोग किस तरीके चीजों को ले अपने आपसे आप लोग decide कर सकते हो बस आप लोग को only आठ दिन से दस दिन के अंदर में आप लोग को ये सारी चीजों का पता चल जाएगा कि कि इधर आप लोग को जाना है उनके ओपर question लिखकर देखो मतलाब answer writing वाले उनके ओपर में PYQs लगा कर देखो आप लोग को चल जाएगा तो यहां से सारी चीज़े आप लोग understand कर पाओगे तो ये मैं आप लोगों को self-evaluation करने का तरीका बता रहो optional subject दुनिया भर के सर ये वाले option subject आपके पास में है तो हम लोग क्या इनी option subject को ले लो क्यो भाई आप लोग की मालीजे वो option subject पे जड़साभी interest नहीं है आप लोग को ये option subject जब पूरे एक साल तो रखना है हो सकता है दो साल भी आप लोगो रखना पड़ जाए तो खुद स समझ में आ रही है आप लोग connection उसके साथ में establish कर पारे हो और आप लोग उसको enjoy कर पारे हो फिर कोई दिक्कत नहीं है पर at least उसका syllabus और उसके पुराने question paper उठाकर तो देखो एक बार तभी आप लोग चीजों को अच्छे से connect कर पाओगे तो हमारे देश के अंदर में problem guidance की भी आप लोगो देखने को मिलेगी इस skill के बारे बात की जारी है तो ही है इसके साथ में guidance के भी problem बहुत बड़ी है हर एक school के अंदर में teacher को बकायदा ऐसी training देनी चाहिए कि बच्चों को future career कैसे लेकर चलना है उसके लिए उनको त्यार करे इस skill का तो college के अंदर में होने ही स्कूल के अंदर में भी कुछ इनकी स्केल के development के त्यार होनी चाहिए पता है पुराने टाइम पर आप लोगों को बता दू हमारे यहां पर जो गुर्कुल वगएरा system हुआ करता था उसमें बच्चे को ऐसे तयार किया करते थे कि कोई भी इंसान बीरोजगार नहीं रहता यह मैं नहीं बोल रहा हूं यह लोड मैकाले के द्वारा बोला गया है जब उसने education के ओपर रिपोर्ट सम्मिट की थी ना वह कह रहा था कि यहां पर कोई भी इंसान जो है वो unemployed परसन नहीं है हर एक इंसान के पास में multi-skill होती थी अपना पेट पालने के लिए इतना ताकत और education system था हमारे देश का और आज की डेट में education system देखो यह western education system फोलो करके हम अपने देश के बच्चों को पर रोजी रोटी तक नहीं प्रोवाइड करा पारे हूं तो समझे आप लोग यहां पर खेती बाड़ी करने में लगे हैं पता नहीं कहा का उनको जाकर अपना time pass करन था ठीक है छोड़ी छोड़ी चीजें तक सिखाए जाती थी पहले आपर जैसे कोई बढ़ाई गिरी होगी ठीक है कारपेंटर गिरी होगी यह सारी की सारी जो भी जो कुछ सीखना चाहता है इंसान यहां पर ताकि वो अपनी रोजी रोटी यहां पर आगे चला सके ऐसे त आप लोगो नाई की दुकान खोलने के लिए आप लोग ने बाल काडने मस्ट्री ओगे अपने नीचे पांच यह बंदे रख वोगान से बाल कट वह आप लोग लोगों को अच्छे बिजनस के तोर पर आज के डेट में इनको लेकर चला जा सकता है आप लोग अच्छे इं कि आज की डेट में यहाँ पर हमारे देश के अंदर में खेती बाड़ी पुराने टाइम पर देखोगे ऐसे चीज़े थी आप लोगो अगर agriculture के बारें बात कि जाए कि कितने शांदार तरीके से agriculture को लेकर चलते थें कितना ज्यादा profit देखने को मिलता था आज की डेट में हम लोग fertilizer वगर का इस्तमाल करकर भी ऐसे पैदावार धंग से नहीं ला पाते हैं और उसमें दुनिया भर की बीमारी लग जाती है तो professional agriculture होने चाहिए हमारे देश के अंदर में इसके उपर काम करना चाहिए कि लोग खेती बारी को भी एक profession की तरीके से लेखें तो फिर उसमे अंदर में आज की डेट में काफी लार्जी स्केल पर GDP का research and development में खर्चा करते हैं हमारे देश के अंदर में हम लोग research and development में खर्चा ना करके सोचते हैं कि सामने वाला कौन कैसे कर रहा है उसको कोपी मार लिए और आगे बढ़ गए यह चीज़े जाद देखने को मिल सकती ह अपना यह देख रहे हैं वह नहीं किदे एक भेट जाकर गिर गई कहीं अपना टैलेंट नहीं देख रहे हैं आप लोग को बता दूं जब मैंने online lecture देने श्टार्ट किये मतलब मेरे इतने सारे जानने वाले थे जिसकी कुछ नहीं है सब ने सोचा कि यार online आकर पढ़ा ल तरीके से कला करती हैं अलगलग टैलेंट होते हैं सब इंसान के तो अपने टैलेंट को समझो और उसके उबर में काम कर आप लोगी हां पर ठीक है तो national education policy भी इस चीज में आप लोगी help करती है कि आप लोग select कर सकते हैं क्या क्या आप लोगी requirement है और उसके base पर अपनी education को ल अप लोग video editing करना जानते हैं सोर्स video editing करना अप लोग जानते हैं यह आप लो अच्छी हंदी जांते हैं इंग्लिस को translate करकी उसको आप लोग कर सकते हैं तो इसके लिए आप लोग अपना resume मैं कोई ऐसा इंसान है क्या जो हिंदी इंग्लिष टांसलेट कर सकते हैं मेरे से पूछते रहते हैं या फिर SLB टीम में भी अगर रिक्वार्मेंट पड़ेगी तो यहां पर आप लोग की पढ़ाई भी चलती रहेगी और पार्ट टाइम पर थोड़ा सा अप लोग एक थोड़ा कर रहें दिल लगाकर वह अपना खर्चा निकाल रहें और पढ़ाई भी कर रहें इसे फायदा क्या होता है एजुकेशन इसिट्यूशन के साथ में कैनेट होने का कि आप लोगी पढ़ाई भी चलती रहती है और आप लोग का बिसिकली थोड़ा बहुत खर्चा पानी भी जोब देदो आप लोगो किसी को बोलोगे जाकर कोई बोले आपको मैं बहुत गरीब हूं मुझे जोब देदोगे कोई देगा कि आप लोगो को यार उसको सर्विस प्रोवाइड करानी है उस इंसान को अगर उसको क्यो खौली नहीं मिलेगी तो इसका तो काम धंदा बंद पर चल सकते हो कि कोई भी जोब नहीं देने वाला यह बोलोगे जाकर कि मैं गरीब हूँ और मुझे जोब दे दो यह एक कहवत बोली आती है बड़ी कड़वी है ठीक है आप लोगो help मिल सकती है कि हा मैं गरीब हूँ अपना कोई बना रखा है या फिर कोई कुछ भी ऐसा पीपिटी आप लोग बनाने जानते तो वह सेंड आप लोग करिए और मुझे नहीं जहां भी आप लोग भीज़ते अपना रीजियो में तो वह आप लोग बेसिकली चीज करिए तो यह चीज में आप लोग बोलना यह बात कर रहे है अभी आप लोग को देखने को मिला इरान के अंदर में एक बहुती बड़ा बोम बलास्ट आप लोग यहां पर देखने को मिला ठीक है इरान एक्जक्ट लोकेशन अगर आप लोग देखेंगे तो यह अपनी प्यारी कंट्री यहां से अगर यहां पर जा कर रहा है और USA के खिलाब जो है वह बिल्ग को सामने आकर खड़ा हो जाता है तो सबसे बड़ी कंडिशन क्या निकल कर आती है कि भाई साब इरान को लेकर कैसे चला जा रहा है आप इरान को अगर आप लोग यहां से समझने कोशिस करोगे तो आप लोग यह समझ सकते हो कि दुनिया भर में जो टर्रिजम जो फैल रहा होते ही कम्यूटी के द्वारा यह मना जा रहे कि इरान की देन है उसको इस तरीके से देख रहे है कई सारे लोग कि इरान की वज़े से यहां पर यह फैल रहा है इरान के अंदर में हापर इस चीज़ को काफी लार्ज स्केल पर सपोर्ट के जा रहा है और इसकी वेसे आप लोगो पुराने टाइम पर देखा ना United States of America के जो बेसिकली हाँ पर उनने क्या किया था इरान के जो लेडर थे उनका एसेसिनेशन किया थे यहां पर ठीक है तो उनके अंदर गुसकर उनके विलेटरी लेडर को मरा था उस टाइ प्राइल और पालेस्थीन के बीचे मुद्दा चल रहा है तो वहाँ पर उसको सीज़ फैर कर दो यानिके वो लड़ाई नहीं चलनी चाहिए क्योंकि वहाँ पर काफी लार्जी स्केल पर लोगों की जान जा रही है और वो एक तरीके से मुस्लिम कुमुनिटी पर एक तरी चाहर की जा रहे है तो उसके चलते बाद बोली जा रही है पर उसको चाहिए वो रूके क्योंकि उसके हतियार सप्लाई हो रहे है वहाँ पर तो इस तरीके से डिरेट और इंडिरेट वे में अगर कुछ भी यहाँ पर USA के और इरान के बीच में होता है जैसे पुराने रहे है और इरान कई सारी मिसायल के टेस्ट कर चुका है और भी बहुत सारी चाहिए देखने को मिलेगी तो जैसे नोर्थ कोरिया अभी रिसेंटली USA को बार बार ड्राता था आके दिखा के उसी पैटरन में अभी इरान भी आप लोग को आता होना ज़रा रहे है क्योंकि य यूकलर पावर कंट्री बनता हूँ आप लोग यहां पर देखने को मिल रहे है और यह इसको सपोर्ट करने में जरा से भी कसर नहीं चोड़ रहा है चायना क्योंकि चायना भी अपने प्रोक्सी यूस कर रहे है जैसे नहीं यूस से क्या करता है इस्राइल को सपोर्ट प्र के self-dependency है उस सबसे best एक तरही सर्विस बोल सकते हैं जहां जापर conflict होता है यहां पर conflict हो आप लोग भुके मरने स्टाट होगे यहां पर conflict हो लोग के तेल या crude oil जो हे वो महंगे होने स्टाट होगे तो यह चीज़ा आप लोग यहां से समझ सकते हैं तो बहुत ही basics है तो ऐस पर फिर बदल कर रहे हैं वह नहीं होता है जैसे मार्किट के अंदर में कोई भी प्रोडेट आप लोग लेकर आए बेचने के लिए वह प्रोडेट में आती ही खतम हो गया तो लोगों क्या लगता है बहुत डिमांड है आपर इस प्रोडेट की तो ऐसा ही बोला जा रहा है कि आदानी साब के ओपर में आरोप लगाएगे कि इन्होंने अपने ही जो इस्टोक है मार्किट में से उनको खरीद कर उनकी वैल्यू बढ़वा देते हैं और इसकी वज़े से यहां पर उनकी जब वैल्यू बढ़ जाती है तो बहुत ही ऊंचे भाव में बेचे जाते है मार सारे आरोफ हिसा पर लगाए गे इनके ऊपर में तो उसी का fight करने के लिए अभी हां पर जो आरोफ हैं उनको ते अहां पर धर किनार कियाया गया पर लेकिन जो से भी है यहां कि सीक्योर्टी एक्स आप लोगों का पैसा यहाँ पर लगा होता है अगर गलत तरीके से उसको बढ़ा कर ऊपर चढ़ा कर वो आई पर निकाला गया है और फिर उसकी मार्किट में वैल्यू जो है वो ऊपर रखनी कोसिस की जा रही है अपने आप ही ख्रीद कर market में उसकी shortage create करकर तो इसकी वज़े से ये गलत तरीके का गलत तरीके की tendency है इस तरीके से trade को create करने की किसी अपने यार दोस्त को बोल लिया कि भाइसा तुम ही खरीदो सारे market में कम ही रिखने चाहिए जितने कम रहेंगे उतनी ज्यादे value हाँ पर बढ़ेगी तो इसका मतलब जहें धांदले बाजी हाँ पर की जाती है ऐसे system को और इसका फर्दा फास किया किसने हिंडर बंग ने पर लेकिन Supreme Court के द्वारे हाँ पर इसको अलग तरीके से देखा गया इसमें ऐसा कुछ ज्याज़ा देखेने को मिला और सेभी को बोल दिया हमाँ पर एक तरीके से इसका जो है इसके लिए कार्टिकल और कोश्चन भी आप लोगे लिए एक सेकिंड है कि तो गयो वे कि तो गयो यह रहा ठीक है तो यहाँ पर अदानी देखो यह हिंदू के अंदर में दो एडिटोरियल आगे इसके उपर में और एंडियन एक्सप्रेस के अंदर में पुरा आर्टिकल चपा इसके अंदर में कि अदानी हिंडर बग का जो केस वर्डिक्ट है सुप्रेम कोड ने रिजेट कर दिया कि इसके ऊपर में साइटी को स्टेब्लिस करने की बात की ठीक है कि यहाँ पर इसको एलिगेशन को चेक करेगी पर लेकिन बोला गया उसको हटा कर कि यहाँ पर यह नहीं लगाएंगे हम लोग यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे सेबी को ही यहाँ पर यह काम देदेगी क्योंकि सेबी ही बेसिकली करने वाली हाँ ठीक है तो इसके चलते हैं यहाँ पर यह मुद्द आया निकल कर कि इसको यहाँ पर इसी के हाथ में दे देते हैं ताकि यहाँ पर यह अंदर का माल है अंदर इसको संभाल ले हाँ पर वरना मुंबई में देखने को मिलेगा और फाइनस मिश्टी के अंदर में आती है चेयर परसन के बारे में कई बार पूछ ले आता है तो हलका सा याद रख सकते हैं ज्यादे रेटनी की जुरूत नहीं है वंडे टाइप एक्जाम में एकसर कोश्चन बन जाते हैं सेक्योर्डी एक इसलिए हाँ पर आप लोगो फाइनस मिश्टी और रिजर बैंक से मेंबर देखने को मिलेगे जो कि अगर आप लोग कोई इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप लोग का इंट्रेस्ट यहाँ पर प्रोटेट किया जाए आप लोग के साथ में कोई फेक चीजए नहीं देखने लेट करने का काम करती है यह पर्ट्यूलर मार्केट जो कि government of India के दि़्वरा ओन की जाती है याँपर चने का मतलब यह कि जब से य इसकव్थ है वो धरतीमर Ihए त और इसकी विज़े से यहां पर यह बोला गया था कि काफी लार्जी स्केल पर इंपैट पड़ा था खासकर इस्टोक मार्किट के उपर में तो इसको चलते हैं हाँ पर यह आरोप लगाए जा रहे थे कि इसको जान भूज कर इसको इस तरीके की रिपोर्ट पब्लिस की जा रही है ताकि देश के अंदर में कोई नहीं बढ़ती ही चीजों को रोका जा सके तो कई बार ना आप लोग को देखने को मिलता है कोई अच्छा काम करें तो उसके टांग खिचने वाले एक हजार देखने क को मिल रहे हैं तो पेटिसन जब फाइल की गई सुप्रीम कोट के अंदर में तो सुप्रीम कोट का डिजिजिशन आया उन्होंने हाँ पर जो स्पेसल इंवेस्टिकेशन टीम की बाद में साड़ में चीज़े रखके कंड़ेट करने के लिए बोल दया कॉम्प्रिहेंसिव कोट के अंदर में एडरेस करना था कि पॉसिबेल्टी की वोईलेशन यहाँ पर जिस तरीके से से शेर होल्डिंग सिस्टम का जो एक तरीके से ट्रांजिशन सिस्टम का जो यहाँ पर इस तरीके से लूफ वाल देखने को मिला है कि अपने ही लोगों के द्वारा चीज़े अपने देस के लोगों के इसके अंदर में उनके इंट्रेस्ट को ज्यानवें रखना है इसके अंदर में आप लोगों अकॉपल ब्लत करे तो कौन रेस्पॉंसिबल होगा है इसका यह भी सूचना पड़ेगा insider trading के बारे मैंने बात कितना कि अंदर ये अंदर बता दिया कि आज इसके भाव बढ़ेंगे आज इसके उपर लगा देना कल को इसको बेज देना तो insider trading भी बहुत ही खतरनाक चीज थी जो कि प्राने टाइम पर देखने को मिलती थी तो आज की डेट में इसको भी side में रखने की कोसिस की जाती है ये चीज़े आप लोग समझ सकते हों तो basic or important है इसके बारे में आप लोग idea रखेगा कोई confusion इसको लेकर नहीं होना चाहिए क्योंकि ये article ऐसे हैं जो कि यहां पर लंबी समय से चले विया रहे है अभी फिर से क्य का चोड़ी चोड़ी न्यूस हो रहे हैं आपर मैं आप लोगों को बता देता हूं जैसे कि यहां पर प्राइमिस्टर नेरेंद मोदी साब जो है वो अभी हां पर कहां पर पहुचे तो कारवती कारवती आप लोगों को आइलेंड देखने को मिलेगा तो हां पर development के की तो चार किलमेटर की डिस्टेंस यहां पर बता जा रहे है कुछ इए एरपोर्स हैं तो यहां पर प्राइमिस्टर मोदी जो है वो पहुंचे थी तो यह पर यह पर यह पर यहां पर याद रखते हैं कारवती जो हैं आपर यह बेसिकली आप लोगों को देखने को मिल तो यहाँ पर यह most developed island भी है अभी आप लोगों से मैंने distance के थे कई सारे कि यहाँ पर अंदमान निकोबार वाले एरिया बे यहाँ पर development करने की बात की जा रही है same pattern में हाँ पर लक्से दीफ साइड में भी development करने की बात की जा रही है ऐसी आप लोग यहाँ पर यहाँ पर यह समझ सकते हैं और उसके development को लेकर आगे बढ़ा जा रहा है तो कई सारे यहाँ पर island है जैसे यहाँ पर कैरा यह होगे है particular होगे हाँ ठीक कवरिती होगे हाँ इसी नोर्थ से साॉथ में लगाने के लिए कई बार can줘 आप लोगों से पूछ लाता है ठीक है तो यह कोशन आप लोगों से एक discuss करूँग गा मैं जैसे आप लोग यहाँ पर दिखेंते है तो यह direct question आप लोगों से पूच्छ लाएं कि इनको नोर्थ से साॉथ में लगा अप ल इसको आप लोग के सामने इनको आप लोग करें देखता हूं कितना अच्छे से आप लोग करोगे में और इंडियन साइंस कॉंग्रेश जो है यह कैसी है यह एनवली देखने को मिलेगी First week January के अंदर में साइंटीज जो होते हैं सारी खट्य होते हैं रही है ठीक अलग गलग तरीके सो साल से भी पुरानी है 1914 में स्टार्ट किया गया था तो आप लोगो सी आंसर देखने को मिलेगे हैं आपर इसका भी ठीक है एक्जक्ट सही आंसर आप लोगा तो confusion नहीं होना चाहिए next question देखते हैं आप फोग पास device के बारे में आप लोगों से पर डिस्पले होता रहता है ताकि गाइड होता रहे उसको करेट कौन सा है यहां पर only one only two both यह फिरनन सही आंसर बताईए क्या है देखता हूं कौन सी आंसर देता है exactly इसका भी आंसर आप लोगो सी देखने को मिलेगा तो इसका भी आंसर सी है ठीक है next बात करते हैं यहां पर इसका आंसर सी नहीं है ठीक है यहां पर central sponsored scheme है हापर स्वेदेश दर्सन scheme पहला यह बुला गया है दूसरा बुला गया है गवर्मेंट जो है वो चाहती है लोगों का experience वह अच्छा रहे यहां पर जबी भी कोई कहीं पर घूमने जाता है जिसको लोग जानते नहीं lesser known destination को पर्मोट के जा सके और और ministry of tourism और ministry of culture जो है वो यहां पर काम करती है आप लोगों को मिलकर नजराती है सही answer आप लोगों यहां पर बताने क्या है क्या answer है इसका answer इसका answer आप लोग देखने को मिलेगा अगर थोड़ा सा भी आप लोग चीज़ों को समझोगे तो आप लोग उसको अच्छे से connect कर होगी तो इस तरीके से चीज़ों को देखा करो ता कि आप लोगों से जब question पुछें तो confusion आप लोगों के मन में हाँ पर नया देखने को मिले ठीक है तो मेरा कहने का मतला है कि question आप लोगे अच्छे से होने चाहिए और वो तभी होगी जब आप लोग नहीं से समझोगे से मैंने बता था मुंबई के अंदर में ठीक है तो इसका अंसर क्या हो गया इसका आप लोगो यह देखने को मिलेगा तो direct question आप लोग के सामने कोई भी confusion आप लोग के लिए नहीं होना चाहिए और यहाँ पर अभी मैं बेस्ट question भी आप लोग आप लोग गई है आप लोग द इसके बारे में आप लोग याद रखेंगे तो attempt करना चलिए आप लोग लिए question छोड़ लिया मैंने यह आप लोग इसका अंसर कल जो आप लोग के बताया जाएगा ठीक है तो यह आप लोग लिए आज की vocabulary है आप यह इनके उपर आप लोग को sentence form करने अच्छे से तो देख box में रिखना आपने answer जो भी question के answer आप लोग उसे पूछेगे थे क्योंकि live वाले तो सारे खतम हो जाते हैं तो comment box में आप लोग उसको लिखना है ठीक है और इसके लिए फिर से extremely sorry जो मैंने बताया basically कल से आप लोग की video time पर आप लोग तयार है ना बिलकुल systematic में में और इस की class आप लोग को देखने को मिलेगी शाम को चार बजे तो ये दो किलास अभी start हो रही है बाकी मैंने बोला तो आट से था पर फिर भी कई सारे teacher थे उनके पास में time निकल गया तो अभी से उनको start कर देगा पर एक free of course ये classes आप लोग के चलेंगे slv civil services वाले channel पर तो उसके लिए आप लोग ready रहेगा चीजों को अच्छे से enjoy करने के लिए अगर state pieces की त्यारी कर रहे है तो बहुती शांदार तरीके से आप लोग के लिए एक बहुती systematic में में regular classes आप लोग को देखने को मिलेगी हाँ पर free of course है test series जोइन करनी चाहते है तो तो उसके लिए आप लोग यहाँ पर follow कर सकते हैं website भी study lover.in तो यह था आज का total discussion answer writing के लिए आप लोग यहाँ पर connect करी सकते हैं और बाकी जो मैंने आप लोग को बताया था PDF पगेरा वह आप लोग को यहाँ पर daily एक tiles रहे गए हैं यहाँ पर इसमें आप लोग को इसके नी सब्सक्राइन रखता है और अच्छे से चीजों को लेकर चलते रही है अपना जहान रखिएगा और coupon code old वाला यूज करना आप लोग मत भूलिएगा बिल्कुल भी sociology optional की demo class नहीं मिल रही है demo class मैंने provide करा दिए तो आज उनको provide करा देंगे चैनल पर आप लोग को मिल पर भी मिल जाएंगी तो उसके लिए तैयार रहे ना यूपी PCS का form भर दीजिए उसको ज्यादा लेट मत करना बाद में फिर लेट हो जाएगा ठीक है आज मेरा birthday है सर सुनील happy birthday year अच्छे से अपने target को अचीव करो जिंदगी में आगे बढ़ो सर यूपी PCS CSET में भी हाँ देखो CSET तो यार CSET है वो कुशन सब जगे पूछे आते हैं तो ऐसा नहीं कि आप लोग यूपी PCS कई वहाँ पर CSET हो वो लिखी दिया गया उसके ओपर में पर लेकिन वहर जगे आप लोग को फायदा पहुचाएगा अपना सेले बस थोड़ लेक्चर में तब तक अपना ध्यान रखिए बड़ों को नमस्ते छोटों को प्यार चोटी से लाइफ एंडियों करार मिलता हूं नेक्ट लेक्चर में तब तक के लिए जैहिंद मोजलो रोजलो नहीं मिले तो